अध्याई सत्रह, वाक्य, शब्दों का अपना अर्थ होता है, लेकिन इनको बिना किसी क्रम के अलग-अलग बोलने से वक्ता का पूरा अभिप्रायस पष्ट नहीं हो पाता, शब्दों को निश्चित क्रम और स्वाभाविक गती से बोलने पर ही वक्ता का अभिप्रायस पीता है, गधे के सिर पर सीन नहीं होते, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, प्रात काल थंडी हवा चलती है, मोहन पत्र लिखता है, उपरयुक्त सभी वाक्यों में प्रयुक्त शब्द, पूरा अर्थ प्रकट कर रही है, अते ये सभी वाक्य है, वाक्य के अंग, वाक् प्रेश्टा बताने वाले शब्दों को, उद्देश का विस्तार कहा जाता है, जैसे, जहासी की रानी लक्षमीबाई ने अग्रेजों से लोहा लिया, इस वाक्य में लक्षमीबाई ने उद्देश है, कथा, जहासी की रानी, उद्देश का विस्तार है, अतेह, जहासी की रानी लक्षमी बाई ने, पूरा अंश उद्देश के अंतरगत ही आएगा, दो, विधे, उद्देश के बारे में जो कुछ कहा जाता है, वह विधे होता है, उपर्युक्त वाक्य में, अंरेजों से लोहा लिया, विधे है, विधे का भी विस्तार हो सकता है, अब निम्लिख वाक्यों में उद्देश और विधे की स्थिती देखिए, एक, राम ने, रावन को मारा, दो, परवत्राज हिमालय भारत का मुकुट कहा जाता है, तीन, काफी बच्चे बगीचे में खेलते हैं, चान, मेरा मित्र शशान कल आएगा, उद्देश विधे, एक, राम ने, रा दो, परवत्राज हिमालय भारत का मुकुट कहा जाता है, तीन, काफी बच्चे बगीचे में खेलते हैं, चान, मेरा मित्र शशानक, कल आएगा, दूसरे वाक्य में परवत्राज, तीसरे वाक्य में काफी, तथा चोथे वाक्य में, मेरा मित्र उद्देश के विस्तार है, वाक्यों के प्रकार, वाक्यों को दो आधारों पर वर्गी कृत किया जाता है, खर, रचना के आधार पर, खर, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर, वाक्य भेद, इस आधार पर वाक्य के तीन भेद है, एक, सरल वाक्य, दो, सन्युक्त वाक्य, तीन, मिश्र वाक्य, एक सरल वाक्य, जिस वाक्य में एक क्रिया होती है, उसे सरल वाक्य कहते हैं, सरल वाक्य में उद्देश एक से अधिक हो सकते हैं, पर विधे एक ही होता है जैसे, रमेश आया, रमेश ने खाना खाया, एक लड़का और चपरासी पहुँच गए, गीती का रवी और सलीम आ वाक्यों में विधे एक ही है, ये सब सरल वाक्य है, दो, सन्युक्त वाक्य, इसमें दो या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्च बोधक, अव्यय से जुड़े रहते हैं, जैसे, मैं सात्वी कक्षा में पढ़ता हूँ, और मेरी बहन चौती कक्षा में, इसमें दो सरल वाक् वह चला गया, परंतु, रास्ते से लोट आया, पिताजी बाजार गए है, लेकिन माताजी घर पर है, कुछ बच्चे पढ़ रही है, तथा कुछ बच्चे आराम कर रही है, बिजली थोड़ी देर के लिए आई, और फिर चली गई, आप चाय पिएंगे या कॉफी, जल्दी चलिए अन्य था, गारी छूट जाएगी, पिताजी प्रातकाल दूद पीते हैं, और सायंकाल चाय पीते हैं, मैं भी आपके साथ चलता, किन्तो मेरा स्वास्त्य ठीक नहीं है, मिश्रवाक्य, जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य हो, और अन्य आशृत उपवाक्य हो उसे मिश्रवाक्य कहते हैं, इसमें गौर उपवाक्य मुख्य उपवाक्य पर आशृत रहता है, मिश्रवाक्य के उपवाक्य की जैसा वैसा, जो वह, जब तब, क्योंकि, आदी योजकों से जुड़े होते हैं, उदाहरन अध्यापक ने बताया, कि कल छुटती रहेगी, जो लड़का कमरे में बैठा है, वह, मेरा भाई है, जब मैं छोटा था, तब साइकल चलाता था, अब आप प्रधान उपवाक्य और आशृत उपवाक्य की स्थिती समझे, एक, महात्मा गांधी ने कहा, कि सदा सत्य बोलो, प्रधान उपवाक्य, योजक, आशृत उपव तीन, जहां जहां हम गए, हमारा भव्य स्वागत हुआ, आशृत उपवाक्य, प्रधान उपवाक्य, समझो, एक, प्रधान मुख्य उपवाक्य, वाक्य में जो उपवाक्य सबसे महत्वपूर्ण होता है, वह प्रधान या मुख्य उपवाक्य होता है, दो, आशृत उप अभी जानते हैं प्रधान मुख्य उपवाक्य, सचिन अच्छा खिलाडी है आश्रित उपवाक्य की समुच्य बोधक, खक, अर्थ के आधार पर वाक्य भेद, इस आधार पर वाक्य के आठ भेद है, एक, विधान वाचक, दो, निशेद वाचक, तीन, प्रश्न वाचक, चा संदेह वाचक, साथ, इच्छा वाचक, आठ, संकेत वाचक, आईए, अब इनके बारे में विस्तार पूर्वक जाने, विधान वाचक, इसमें बात या, काम के सामान्य रूप से होने का बोध होता है जैसे, वहां आया, प्रधान मंत्री ने लाल किले पर तिरंदा जंदा खंडी हवा चल रही है, आकाश में तारे टिम्टिमा रहे हैं, निशेद वाचक, नकारात्मक, इसमें बात या, काम के ना होने का भाव प्रकट होता है जैसे, मैं यह काम नहीं करूँगा, अब वर्षा नहीं हो रही है, मैं कुछ भी न कर सका, मेले में मेरे जाने का पूछा जाता है जैसे, आप कब आएं, मुझे कौन रोक सकता है, वा क्या कर रहा है, रक्षा बंधन कब है, चार, आग्यावाचक, इस प्रकार के वाक्य में आग्या, प्रार्थना या आदेश का भाव रहता है जैसे, तुम यहां से चले जाओ, किसी का जी न दुखाना, अपना बिस्तर साफ करो, तुम बाहर जा सकते हो, पांच, विस्मयादी वाचक, इस प्रकार के वाक्य में, विस्मय, हर्ष, शोक, घ्रिना आदी का बोध होता है जैसे, कैसा, सुन्दर द्रिश है, अहां, मैच जीत लिया, अरे, यहां क्या हो गया, जी, बेशर्मी दिखा 6. संदेह वाचक, इस प्रकार के वाक्यों में संदेह या संभावना का बोध होता है जैसे, शायद आज वर्षा हो, तुम्हें घर जाना पड़ सकता है, वहां कश्मीर चला गया होगा, राजू ने गाड़ी पकड़ ली होगी 7. इच्छा वाचक, इस प्रकार के वाक्यों में इच्छा, शुबकामना, आशिरवाद, आदी का भाव होता है जैसे, ईश्वर तुम्हें दीर घायू करे, तुम्हारा कल्यान हो, परीक्षा में तुम्हें, शांदार सफलता मिले, सुखी रहो 8. संकेत वाचक शर्थ बोधक, इसमें एक बात या काम का होनाया, न होना किसी दूसरी बात या काम पर निर्भर करता है जैसे, यदी वर्षा होती तो, फसल अच्छी होती, यदी तुम पढ़ते, तो पास हो जाते, तुम चलते तो, मैं भी चल पढ़ता, राधा आती तो, बासूरी सुनने को मिलती, आपने पढ़ा और समझा, सार्थक शब्दों का व्यवस्थित, समोव वाक्य कहलाता है, वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश और विधे, रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, एक, सरल वाक्य, दो, सन्युक्त वाक्य, तीन मिश्र वाक्य, अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं, एक, विधान वाचक, दो, निशेद वाचक, तीन, प्रश्न वाचक, चार, आग्या वाचक, पांच, विस्मय वाचक, छे, संदेह वाचक, साथ, इच्छा वाचक, आठ, संक्र,